तो इसको चेंज करने का क्या तरीका है कि आप सिंपली डैशपूर्ट में आ जाएं यह जो चीज है ना यह थीम की वज़ास है तो थीम को चेंज करना थीम में अगर कोई भी कस्टमाइजेशन करनी हो तो मैंने आपको बताया था कि उसके लिए आप कस्टमाइज के टैब में आ जाते हैं ठीक है ओफुली आपको याद होगा इसकी वीडियो का लिंक भी मैं डि अब जो ही है तो मैं क्या करूंगा यहां से आके देखij यहां पर यह डीके देखें। हैडे में उन्होंने लिखा भी होगा है अ साफ तो पर लॉण और जो इमज हो यहां यह इन्हें हैं तो यहां पर एक सबस्था आप एट अब पाल्ले भी मुझे करें है ईह फिल्गक म इनको यूज कर लेते हैं फिलाल के लिए और ये इमिज मुझे कुछ ठीक लग रही है इसको लगाते हैं और ग्रोब करते हैं तो ये अब देखें कि इसी के साथ ना साइट की लुक काफी बेतर हो गया जैसे ही अब ने ये काम कर लिया चेंजिस करने के बाद उसको साइट यहा पे हमारी जो वो को इमरस वेब्स साइट थी वो कम psychology हो गी मारे प्रोडक्ट एयड़ हो रही हैं उसके बाद यूज कर सकता है उनको एड टो कर सकता है एड्डो कार्ड करने के बाद और उसके कर्ण में एड हो जाएंगे वो पना कार्ड का पेश देख सकता है यहां पर बो हो देख सकते हैं कि किस अध्य आइग और आप देख सकते हैं कि यूई काफी बहत्रीन यूई बन ले है मारी हमने एक free theme यूज़ किया और यह fully, आप देख सकते कि यह responsive है, यह responsive है है जैसे यह बटन नहीं है, तो यह आप simple css के तुरूँ इसको responsive कर सकते हैं इसक और एक से इस्यू कुछ और के बागी आप देख सकते हैं कि यह बहतरीन यह यह और आप इसको अपने मनलब के वेबसाइट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं अगर उसके पास कोई कूपन होगा वह भी यूज़ कर सकता है कूपन हमने कैसे लगाना है एक कूपन भी मैं आपको बना के दिखात देता हूं ताकि अगर आपको कूपन का भी आपको कॉंसेट क्लियर हो जाए आप वोग कॉमरस में आएंगे वोग कॉमरस बहुत ही बहतरीन एक उप्शन है इस पे सारे ही आपके लिए उप्शन आपको चाहिए ना वो सारी उप्शन यहां पे आप कूपन कोड लिखेंगे यह वह वहला कोड है जो आप यूज़ को देंगे और आपको मैं प्रेफर क ठीक है उसके बाद यहां से आप इस कोपन बना लिया इसकी वैलियो भी यहां पर डिफायन करनी है कि यह जो कूपन की टाइप एक तो कूपन होता है कि अगर वो कोई अप्लाइगा तो डिरेक्टली 200 रचाए या 2000 रचाए प्लाइगा और एक कूपन है जो अगर समांट होगा तो यहां पर मैं लिख दूँगा कि 300 रपया इसका नुकसान क्या हो सकता है कि अगर 500 रपया प्रड़क की वैल्यू थी उसने यह कूपन एड़ किया तो माइनस 500 रपया मतलब हमें 500 रपया देना परेगा इसके बाद यह कूपन अटमेटिकली ही एकस्पार हो जाएगा मैं चाता हूँ कि यह 30 रपया खीए है तो यह प्लाग इस चीज़ का भी ख्रियाल रकेगा कि 30 रख दो इसके बाद ए उसके यूजेज दिस्ट्रिक्शन मी लगा सकते हैं मतलब झाट है जारी बात है जैसे मैं अब भी बात की कि अगर हमने 300 लेका कोपन लगाया तो वो फिर 500 लेके प्रोडक्ट पे नहीं लगना चाहिए तो हम यहां पे अगर हम आपने फिक्स प्राइज लगनी है ना तो आप यहां पी कर सकतें कि यह कूपन अप्लाई करने के लिए minimum spend जो है वो 3000 होना चाहिए ठीक है कूपन जब भी कोई कूपन बनाएं तो यह option ज़रूर चेक करें क्यों करें क्योंकि यह ना ना हो कि एक उसने 50% का कूपन लगाया बार में वो 300 लेकर वाला कूपन भी लगा दे तो अगर आप इसको चेक करतेंगे ना तो फिर क्या होगा कि एक बार में सिर्फ एक ही कूप दिस्रिक्शन लगा सकते हैं तो यह आप उसके मिनिममम स्पेंट 3000 प्या यहां पर मैंने सेफ चेंजिस किये और पब्लिश कर दी तो यह तरीका था कि आप किस तरह प्रवाइड अब सिर्फ और उसको प्रवाइड करेंगे और वो यूज़ करेंगा तो उसकी उतनी 50% होग प्रवाइड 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 और यहांपे आप देख सकते हैं कि ऊड्र को ऊडर के उसको एकателя समृनी भी उसके पास आग Makसी बहुत में भी हो तो विससी में पडल क कमाई और यहांपे अपने MI account internet में आएगा और यहांपे आप देख सकते हैं क्योंकि हम admin user है, जो admin होगा उसको back end में किस तरह नज़र आएगा, वो WooCommerce में आएगा, यह orders के tab में आएगा, तो यहाँ पर जितने order हुए होगे, उसको यह देखें, कि order place हुआ है, यहाँ पर processing, यहाँ पर account में भी देख सकते हैं, कि इसका जो status है, यह देखें, and is currently processing, अगर अगर मैं यहाँ पर आके, इसका जो यहाँ से status है, status आप किस तरह चेंज कर सकते हैं, simple, यहाँ पर यह status ही है, लिखावा status, इसको कह देखें के, on hold, यह completed, मतलब, वो on hold पर पहले करके देखते हैं, यहाँ पर हमने update किया, और यहाँ पर refresh किया, जैसे ही on hold किया, यहाँ पर on प्रेट हो गया, और यहाँ पर हमारे पास यह भी हो गया, order again, ठीक है, यह अगर वो करेगा, तो उसी कार, उसी के साथ एक नया order generate हो जाएगा, जो के वो place कर सकता है, और यहाँ पर जो हमने coupon बनाया था, वो भी वो use कर सकता है, यहाँ पर coupon बस आके, यहाँ पर place करेगा, apply coupon करेगा और यह देखें यहां पे 8000 ती यह देखें क्योंकि हमारा 3000 का वो मतलब कि 50% ओप था ना तो यह देखें कि 50% रिमोब वा है कूपन इस कूपन की वज़ा से और यह 4000 बागी ला गया ठीक है पर सीट टू चैक आउट करेंगे यहां पे फिर वो क्योंकि हमने पहले एक दफाव डिटेल जो अकाउंट कुना लेगा ना एक दफाव वो सिरफ एक दफाव डिटेल देगा और बाद में फिर आटमेटिकली है और प्लेस ओडर करेगा हमने ना एक पेमेंट मेंट होता है और एक होता है कैसे अन डिलिवरी अगर तो आपका कैस अन डिलिवरी है तो आप आप Simple कहां पर आएंगे यहां पर WooCommerce में है Settings में आए और Payments में आगे यहां पर आप Payments Matter इंटेग्रेट कर सकते हैं ठीक है? Cash on Delivery अगर तो आपने Cash on Delivery करनी है तो Simple इसको Check कर दें और Save कर दें यहां पर आके Checkout में हम Refresh करेंगे रफ्रेश किया है तो यहां पर देख सकते हैं कि हमारे पास यह Check on Cash on Delivery क्योंकि हमारे पास एक ही Option था तो वह By Default चेक हो गया और Detail क्योंकि हमने पहले दे दी थी तो वह जूजर को सब एक दफ़ा Detail दे नहीं पड़े कि बाद में वह Login होगा अपने Account में इसमें पूरे अपने Downloads देख सकता है जो भी उसकी Information है और आप देख सकते हैं इसकी UI भी काफी बेहता रहा और सारी functionality हमारी चाल रही यहां पर देख सकते हैं कि Order जो हमारा था वो यहां पर हमारे पास Order वहागी है यह Completed जो हमने पहले Complete किया था और यह जो भी Order लास्ट में मैं आपको Demo Data एक इंपोर्ट करेंगा आकर दिखा दूँगा ताकि आप एक तफ़ा देख सकें कि जब हमारे पास एक Complete क्योंकि अभी हमारे पास यहां पर डेटा नहीं है आप देख सकतें डेटा ना होने की वज़ासे भी साइट का जो Home Page है वो इतना खुबसूरत नहीं लगा यह सर्फ इतना सा डेटा इस लिए अच्छा नहीं लगा मैं डेटा इंपोर्ट करूंगा फिर आप देखेंगे काफी बहतर हो जाएगा तो Demo Data इंपोर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे Google में आएंगे और सर्च करेंगे Demo Content for WooCommerce ठीक है यह सर्च करेंगे तो आपको स्क्रॉल अग करना परेगा यह GitHub पे पर पढ़ा होगा है GitHub पे ना हमारे पास Demo Data परा होगा है आप simply यह CSV फाइल आम इसरफ required है आप इस पे click करें और इसको download करने CSV फाइल को आप download यहाँ पे आप book homeless में आज़ें और इसको यही से download करने पूरे को download zip करें यह download हो जाएगा जैसे यह download हो जाएगा आप downloads में जहाँ पे भी आपका यह download होगा है इसको extract करें extract करने के लिए आपको Windows में विनारियार चाहिए होगा Mac में यह वैसी हो जाएगा अगर आपको विनारियार करने ही पता तो मैं उसकी वीडियो में description में उसका link देर होगा आप वहाँ से देख सकते हैं उसके बाद हमने sample data में जाना है और यह हमारे पास sample data CSV पर है यह इस दरफ हमें चाहिए ठीक है अब हम आएंगे products में WooCommerce में products किस तरह import करने है ठीक है चलें यह भी अच्छा वाटोपिक आगया हमारे पास हम यहाँ पे refresh करें आप एक दफ़ा import करने के लिए आप देख सकते हैं उपर ही रिखा हुआ है import आप इस पे click करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं choose csv file हमने वो ही यहाँ पे यह download किया है यहाँ से आप इस folder में आजेंगे sample data में आजेंगे जहाँ पे वो download किया हुआ है और यहाँ से सिर्फ csv file में चाहिए इसको click करें उसके बाद यह वाला option select नहीं करना और continue कर देना है ठीक ही जैसे ही आप continue करेंगे क्योंकि यह woocomners का ही sample data है तो आपको बाकी कुछ भी करने की जुरूरत नहीं है सिर्फ रूदान इंपोर्टर करने हैं जैसे ही यह आप करेंगे जो products हैं उनको import करने लग परेगा इसमें धोरा सा time लगेगा क्योंकि इसने products की images को भी download करना है और products काफी ज्यादा उनको install करना है जैसे ही वो products add हो जाएंगे उसके बाद आप देखेंगे जो हमारी यह website है इसकी जो look कहना काफी बेतर हो जाएगे हमारी website अभी तक complete हो चुकी है हमने अभी तक क्या किया जब तक यह products इंस्टेल हो रहे हैं हमें एक दफाा go through कर लेते हैं हमने सबसे पहले wordpress के इंस्टेल किया wordpress ने setup आप theme को इंस्टेल किया theme को इंस्टेल के बाद हमने अपना फॉर्स बढ़ने पुछों के यह आपने गाइखार हैं प्लॉण हे जो वाइख जा किया किया तरूड कुछ उसको बाद हमने उनको इंटिगरेट कीखा दिए सब्सक्राइख बदिए ई Candelsith Sir अम्हेन चारी को यह जैसे बाद में हमाया थियून की करणी है में उसके बाद हम ने जहां नहीं ही बार एमिज गया और इसी के साथ एक सब्सक्राइब त्यार होगी और अब हमेरे यह हुड़ित श sparks Core वडियूं ओकपरcus यह और अब आप देख सकते हैं कि ये प्रोडक्स इंपोर्ट हो चुके हैं और टोटल हमारे पास 25 प्रोडक्स इंपोर्ट होए हैं अब आप यहां पे आके रिफ्रेश करेंगे और अब आप ये साइट के लोग देख सकते हैं कि ये जैसे प्रोडक्स आए हैं तो यह काफी बेतर लग दिया ठीक है तो यह तरीका था कि आप एक WooCommerce वेबसाइट किस तरह बना सकते हैं और यह पूरी functional वेबसाइट है यहाँ पे जिस तरह जैसे यह आप एड़ करेंगे यहाँ पे इस हल जगा वो अपडेट होगा, चेक आउट कर सकता है में फ्री टीम्स और प्लगेंज के थरूँ एक complete functional WooCommerce वेबसाइट किस तरह बना सकते हैं Hopefully आपको वीडियो पिसंद आई होगी kindly वीडियो को like, share and comment करें वीडियो को अपने friends के साथ भी share करें और आपने जो वेबसाइट बनाई है उतको community में भी share करें मैंने ZYONS की community बनाई है Facebook में discuss में आप kindly उन सब जागा पे जो आप काम करें उनको share करें इससे बहुत अच्छा लगता है कि आपको अपने काम को community में share करें ताके दूसरे भी आपके काम को देखें Hopefully आपको feedback मिलेंगे कुछ feedback अच्छे होगे कुछ feedback बोदे होगे तो आप इसको एक अपनी learning stage समझे और feedback से मतलब गुलेज ना करें जैसे मैं आपसे feedback मांग रहा हूँ और अच्छा लगता है कि जब कोई feedback प्रवाइड करता है तो kindly आप video में comment जरूर करें और मुझे feedback प्रवाइड करें वीडियो को like share and comment करना ना बूले चैनल को subscribe करना और bell icon को press करना ना बूले मैं आपसे मिलोगा next video में तब तक के लिए आप पिस